हेलो वेलकम इने के स्टड़ी 1024 आज मैं सॉल्फ कर रहा हूं कॉस्ट नबर 5 क्लास 9 के एक साइज 2.4 का देगे इसमें क्या करना है में फेक्टराइज करना इसमें तो फेक्टराइज करने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना होता है हमें एक्स की एक ऐसी वैलू फाइंड आ आता है तो 2 आता है 1 के डेबल में और 2 के डेबल में अब इन दोनों जो भी आपको नंबर मिलेंगे उनको 1-1 में लिखो फ्लस-1 भी छो माईनस 2 भी लखो फ्लस-2 भी रखो जब आपको यह चार जो नंबर मिले हैं इन में से एक ना-1 जरूर ऐसा होगा कम से कम एक 6 इसको यहां गर हम रखेंगे तो यह 0 बन जाएगा देखिए कम से कम एक कहने का मतलब है कि एक न एक तो इसमें से होगा जो इस पूरे को 0 बना सकता है बाकी एक से जादा भी हो सकते है ठीक है अब देखिए मैंने रखा सबसे पहले मानलो x is equal to 1 यहां पर रखो 1 की cube क्या होग 1 minus 2 1 का square 1 हुआ 1 को 2 से multiply करा 2 आ गया x के यहां 1 रखा तो हो गया minus 1 यहां पर plus 2 पहले से ही है अब देखिए plus 2 minus 2 खतम minus 1 plus 1 खतम क्या बच गया 0 अब इसमें तो पहली बार में ही 0 आ गया ठीक है ना x बराबर 1 रखते ही क्या मिल गया मुझे 0 हर question में ऐसा नहीं होगा किसी कि question में आपको यहां पहली बार रखने पर नहीं मिलेगा दूसरी बार रखने पर नहीं मिलेगा मतलब आपको तब तक रखनी है value जब तक कि वह मिलना है ठीक है आप देखे एकस बराबर 1 रखने पर 0 आया तो आपको क्या करो आप प्लस 1 जो है यहां पर सको left में लाओ यह ज हम देरे देरे सारे step में clear करूँगा कि divide कैसे करते हैं और इसको पूरे questions को कैसे करेंगे ठीक है आप देखे एकस माइनस 1 यहां लिखतो यह देखो कि यह descending order में है कि नहीं powers की तो यहां power 3 यह power 2 power 1 power 0 ठीक है आपको यहां पर powers की descending order में लिखना होता है घटते हुए करम में त इसको divide करने का तरीका क्या होता है कि यहां पर आपको जितने भी term दियों जैसे यहां पर 1,2,3,4 आपको पहले को छोड़के बाकियों से कोई मतलब नहीं अभी जब तक आपको यह ने decide करने के लिए सिर्फ पहला term पहला term क्या है x की power 3 अब देखे यहां x की power 1 है और यहां x की power 3 answer आना चाहिए तो आप क्या करोगे x की power 2 लिखोगे ठीक है ना तो यहां x की power 2 लिखो तो क्या हो जाएगा x की power 2 into x की power 1 कितना हो जाएगा यह x की power 3 और यहां plus था यहां plus प्लस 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 ही रहेगा यहां भी plus था अब इसके बाद क्या करो बाकियों से भी multiply कर दो अब x की power 1 से multiply हो तो x की power कितना आजाएगा 2 ही आएगा मतलब इसको decide करने में सिर्फ हम पहले factor को देखते हैं बाकी फिर multiply सबसे करते हैं ठीक है तो 1 से भी करेंगे plus minus minus इसके बाद आप क्या करोगे इसके बाद आप निसान बदल दो generally जो आप बचपन से करते हो आप क्या करते हो 5 को यहाँ लिखा 2 को यहाँ लिखा 2 तू जा 4 फिर यहाँ क्या कर देते हो minus 4 तो plus का था जब तक आपने minus का निसान नहीं लगाए था 4 क्या है plus का है पर आप यहाँ पर निसान बदलते हो यहाँ minus लिख देते हो 5 मिने चार गया 1 ठीक है तो वैसे ही यहाँ पर हम निसान बदल देते हैं ठीक है x की cube x की cube खतम अब minus 2 x square है और यहाँ plus का 1 x square है क्योंकि यह निसान अब minus का का काम नहीं करेगा इसका नया वाले निसान जो है वो ही है पहले वाला खतम हो चुक है तो यहाँ पर क्या पचेगा प्लस का 1, minus का 2 क्या है यहाँ पर यहाँ पर हैगा minus 1 का x minus 1 x square जो बच्चा आप इसको उतार लो ठीक है तो यह यहाँ उतार लिए यह यहाँ उतार लिए ठीक है अगर minus minus के बीच में multiply है तो निसान प्लस होगा जैसे एक example से करता हूँ minus 2 और minus 2 इसका answer क्या आएगा minus minus plus 2 to the 4 यह तो ठीक है लेकिन अगर minus 2 minus 2 रहा अब यहाँ पर minus minus plus होगा लेकिन निसान प्लस नहीं होगा यह number plus होगी यहाँ minus minus plus होने का मतलब क्या होता है minus 2 minus 2 plus 4 अगर किसी ने ऐसे लिख दिया तो यह गल्लत हो जाएगा क्यों? क्योंकि अब minus minus जब इनके बीचे multiply नहीं इसका मतलब होता है जब number को plus करो 4 तो होगा लेकिन निसान minus ही रहेगा ठीक है? तो यह बात आपको याद रखनी है ऐसी अगर अलग-अलग निसान होंगे जैसे मालो एक plus का 2 होता और एक minus का 2 होता इनके बीचे multiply होता अब चाहिए multiply लिखो या ऐसे bracket इसका मतलब भी multiply ही है ठीक है? चाहिए लिख लो ठीक है? अब अलग-अलग निसान है ऐसे ही minus 2 और यहाँ plus का 4 ठीक है? जैको अगर निसान अलग-अलग है बीचे multiply ही है तो इनको तो multiply ही करो तो 2 तो 4 नमबर तो multiply ही होंगे लेकिन निसान plus minus minus आएगा यह मतलब है यहाँ plus minus का यहाँ भी plus minus का मतलब minus है लेकिन number का minus तो plus minus minus करोगे लेकिन number का 4 में से दो गया 2 बचा यह मतलब है यहाँ पर minus का ठीक है? plus minus minus होनेगा लेकिन निसान क्या हैगा? निसान हम यह देखेंगे कि 2 और 4 में बढ़ा कोन है? अगर निसान की बात ना करो मैं भूल जाओ समझे लो दोनों positive होते तो 2 और 4 में बढ़ा कोन था? 4 4 में से 2 गया तभी तो 2 बचा तो निसान वो लिखेंगी जो 4 के left साइड में है यानि 4 के left में क्या है? plus 2 ठीक वैसे ही देखो यहाँ पर क्या था? minus 2 और plus का 1 यहाँ कुछ नहीं तो क्या है? 1 है तो अब इनके निसान अलग-अलग है लेकिन इनके बीचों multiply नहीं हो रहे गई तो यहाँ minus plus minus होगा लेकिन number का समझ मैं यह बात? 2 में से 1 गया? 1 और निसान किसका लगीगा? 2 का जिसमें से गटाएंगे उसके left वाला अब यहाँ पर minus इसलिए नहीं आया है कि minus plus minus होता है minus plus minus होता है इसलिए नहीं आया वो इसलिए आया है क्योंकि 2 में से 1 को गटाए है तो 2 का निसान आएगा ठीक है? चलो यह confusion भी clear हो गई होगी अब देखिए यहाँ पर क्या बचेगा यहाँ पर बच्चा माइनस x स्क्वाइर माइनस x प्लस 2 अब फिर से पहले step को पहले term को ध्यान में रखो बाकी को थोड़े देख लिए बूल जाओ कि यहाँ पर क्या लिखेंगे देखिए यहाँ माइनस है यहाँ कुछ नहीं तो प्लस है लाना माइनस है तो यहाँ माइनस यह होगा प्लस माइनस यहाँ प्लस है कुछ नहीं तो प्लस माइनस माइनस ठीक है x स्क्वाइर यहाँ x है तो कितने x यह होँगे एक x यह होगा x इंटू x क्या हो जाएगा x का square अब minus minus plus x分 time JTX यानी plus X ये minus का plus बन गया ये plus का minus बन गया निसान change कर देंगे ये cut गया अब धेखो फिर से minus minus आगया minus minus plus होगा लेकिन number plus होगा यहाँ पर क्या 1 यहाँ क्या 1 तो 1 और 1 को plus करोगे 2 क्यों इंकि भीचे multiply नहीं हो रहा है निसान क्या रहेगा, निसान तो वही रहेगा, माइनस काई, जब एक जैसे निसान होते हैं, मल्टिप्लाई ना हो, तो निसान वही रहता है, माइनस ही, नमबर प्लस होते हैं, प्लस टू, ठीक है, यह एक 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 क्या होगा, दो नहीं, दो एक ठीक है, तो minus 2x हो गया, अब फिर से होई, पहला term याद रखो, पहला term में क्या है, minus, यहाँ plus है, तो plus को minus से multiply किया, minus आ गया, अब यहाँ plus minus multiply हो रहा है, तो निसान में change आएगा, ठीक है, अब देखो, यहाँ पर 2 भी चाहिए, यहाँ कुछ नहीं तो 1 है, 1 को किस से multiply करोगे, 2 से, त 2 अंजा 2, इंटू में, साथ में x भी है, minus minus, plus, 2 अंजा 2, निसान बदलो, यह खतम, यह खतम, plus 2, minus 2, क्या बच गया, 0, ठीक है, लास्ट में आपका 0 ही बचना चाहिए, इस question में, क्यों बचना चाहिए 0, क्योंकि हमने divide ही उससे किया, जो इसका एक factor था, मतलब उसको पहले आपने कहीं न कहीं mistake करी है, divide करने में, ठीक है, आप देखो, यह 0 आ गया, इसके बाद आपको क्या करना है, जो यह है न, quotient, इसके factor करने है, x square, minus x, minus 2, ठीक है, अब देखो, यह आपको solve करना आते ही होगा, ठीक है न, मैं इसमें नहीं जा रहा, अगर आपको यह नहीं आत मैं जल्दी से बस कर दे रहा हूँ, 2 एंजर 2, यहाँ पर क्या है, 1 है, तो 2 एंजर 2, multiply करके 2 आना चाहिए, और यहाँ minus है, तो minus करके यहाँ बीच में क्या है, minus 1 आना चाहिए, तो यहाँ एक स्क्वायर, minus 2x, plus 1x, minus 2, ठीक है न, अब देखो, minus 2, और यहाँ पर, plus का 1, इ minus 2, यहाँ कुछ नहीं दिख रहा तो 1 common लो, यहाँ बचेगा x minus 2, अब इन दोनों में, इसमें, और इसमें, इन दोनों में क्या चीज common है, x minus 2 दोनों जगाए, तो अब x minus 2 ले लो, यहाँ से x minus 2 गया, क्या बचा x, यहाँ पर क्या बचा, plus 1, ठीक है, तो दो factor तो यह हो ग होंगे, पहला, जिससे हमने डिवाइट किया, यहाँ, x minus 1, दूसरा, जो यह दोनों आए, x minus 2, और तीसरा, यहाँ, x plus 1, ठीक है, तो यह है, इसका पूरा answer, अब मैं कर रहा हूँ, question number 5 का second part, question number 5 के second part में, जैसे कि आप पहले part में सिख चुके हैं, जो इसका constant राम होता है, फिर वही number आप minus में भी लिख दो, और प्लस में भी लिख दो, और इसमें से हमें try करना है, चारों में से कौन है, जो इसको 0 बना सकता है, सब सब पहले मैंने लिए x is equal to 1, ठीक है, x is equal to 1 रखके देखते हैं, 1 की cube क्या होगा, 1 minus 3 into 1 का square, क्या हो गया, 3 हो गया, minus 9, x यहां 9 बन जा, 9 minus 5, ठीक है, आप देख लो, यह 0 तो नहीं हो रहे है, ठीक है, तो यानि कि इससे हमारा काम नहीं बनेगा, तो हम अब दूसरा कुछ try करते हैं, चलो मैंने लिए लिए plus 5, अब देखते हैं यहां पर, 5 का cube कितना हुआ, 125, minus 5 का square, कितना हुआ, 25, 25, ठीक है, minus 59, 45, minus का क्या बचा हुआ है, 5, अब देखे, 135 में से यह 5 गया, बचा 120, इन दोनों को जोड़ा, 120, minus, ठीक है, यहां पर 0 आ गया, यानि कि, x बराबर 5 रखने पर 0 आ रहा है, क्या रहा है, 0, x बराबर 5 रखने पर, 5 को इदर लाओ, क्या बन जागा, x minus 5 square to 0, यहांने आपको जो डिवाइड करना है, वो किस से करना है, x minus 5 से, एक फेक्टर तो मिल चुका है, डिवाइड करो, फिर जो आएगा, उसको फेक्टराइज करो, आपको दो बाकी के फेक्टर मिल जाएंगी, च्छले, मैं डिवाइड करती जाता है, ठीक है, हम मैं डिवाइड करो, यहां पर, x minus 5 के साथ, पिछली बार की तरह है, सबसे पहरा ठंद देखो, क्या है, x की q, और यहां पर, x की 1 है, तब क्या करना होगा, x की power 2 से, multiply करना होगा, ठीक है, x की power 2 into, x की power 1 क्या होगा, x की 3, plus minus, minus, x की 5, ठीक है न, plus minus, minus हुआ, 5 x square हुआ, निसान बतलोगे आप, यह खतम हो जाएगा, यह plus का हो चुका और यह minus का, निसान अलग अलग है, मतलब, plus minus, minus होगा, किसका, numbers का, तो 5 में से 3 गया, 2, क्योंकि 5 में से 3 यहां पर घटा सकते हैं, तो निसान किसका हैगा, जिस में से घटा है, यानि plus का, ठीक है न, क्योंकि 3 तो 5 में से 5 निसान अलगा, 5 में 3 गटा है, तो 5 में 3 गया, 2, निसान आएगा, 5 का, plus, x square, minus में जो बचा उतारो, 9x minus 5, यहां तर संद में आ गया, अब देखिए, यहां बार पहरी बात तो प्लस चीए, यहां भी प्लस है, तो प्लस को प्लस से मल्टिप्लाई करोगा, तो और यहां 1 है, तो 1 को 2 से मल्टिप्लाई करो, यहां 2 आएगा, तो यहां गया, 2 x square, पहला वाला जैसे पूरा बन गया, अब इसमें कुछ चेंज नहीं करना, अब जो है, इसको इससे मल्टिप्लाई करो, second वाला जो है, minus 5, तो यह गा, plus, minus, minus, 5 दूनी 10x, यानिकी minus 10x, ठी ठीक है, अब निसान चेंज करो, यह घतम, अब देखें, फिर से, 9, minus का है, 10, plus का है, अलग-अलग निसान है, minus होगा, 10 में से, 9 गया, 1x, निसान किसका लगा, जिसमें से, 10 में से, 10 का निसान गया, plus, यह प्लस x आ गया, minus, 5, plus, ना भी लिको, तब भी हो, plus ही होता है, ठीक हो जाएगा, 1 into 5, 5, plus, minus, minus, ठीक है, यह plus था पहले, अब निसान चेंज करो, यह minus हो जाएगा, यह plus हो जाएगा, खतम, यह खतम, 0 आ गया, अगर 0 रिमेंडर आ है, मतलब क्या, हमने सही किया है, आप देखें, यह जो भी आया है, कॉशेंट, मैं हाँ लिक रहा हूँ, क्या लिंक में दिस्क्रिप्शिय में दिया हुआ है, वहाँ से आप देख सकते हो, ऐसी, ऐसे expression को, ऐसे polynomial को कैसे effect rise करते हैं, अब देखें, यहाँ पर यह होगा जाएगा, x square, गुणा करके कहाना चीए, 1 बंजा, 1, और जोड़के 2, तो जाएगा 1 और 1, 1x और 1x, 1 और 1, 2 होता और यहाँ से भी x plus 1, ठीक है, यह को मना आया, तो बहर बचा, x plus 1, तो दो factor तो इसके यह रहे, ठीक है, तो जाओकर मैं सारे factors लिखूं, तो all factors, क्या क्या होंगे, ठीक है, सारे इसके factor क्या क्या होंगे, पहला रिया था, x minus 5, और यह दोनों क्या है, x plus 1 और x plus 1, तो यह है ह बिलता हैं फिर अगली वीडियो में, अगली वीडियो को अच्छी लगी है, तो इसको like करें, share करें, subscribe करें, इस channel को, thank you